कोश्चन नमबर वन फाइंट देश्ट करना है जो भी नमबर दिये हैं उनका डिवीजन मेथद से इसको रूट निकालना है तो पहला कोश्चन से हम ले रहे हैं ए नमबर का हो ड्याइट दिश्टे इसे हैं यहां पर जो भी नमबर दिया आपको आप लिख लीजें अहले सब्सक्राइब और जो इन दोरों को मुल्टिप्ला होगा वार उपस में हो और जो मंटिपलाइ हैं फॉर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए है यह तो इज़ा डिखते हैं गंफ यह riding अपड़े हैं इसलिए और टू गंघ जूल और डिखने तो यहां पर 0 हो दिया फिर इस बाद 0 2 अब इस 2 को यहां पर प्लस कर दें तो यह बने का 4 अब 0 2 में करना है तो अगर यहां 0 लिख दें तो यह 40 वाले गवा और 40 जीरो को मल्टिप्लाई होगा तो 0 आएगा यह फिर इसके बाद अब अब नेक्स्ट पेर को दाएंगे पहले जीरो वाले को लिखाता है अब इस जीरो को इस जीरो को इधर जीरो में करस कर देंगे प्रोसेस वही है 40 हुआ अब क्या करना है कि इसके बाद यहां पर एगर मैं 1 लिखता हूं 401 विखना पड़ेगा तो अल्रेट है 200 से जाणा हो रहा है टो जीरो लीखती है यहां जीरो हो जाएग और मैंस करने कट्रिव यहांगा 200 200 आएगा और यह वाले लाश्ट पैर को साल देंगे तो करें यहां पर लिखते हैं तो यह वह जाएगा 4001 और यहां पर लिखा है 20,000 25 इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए तो इदर देखिए यही मैं 4 लिखता हूं यहां पर भी 4 लिखना पड़ेगा तो 4 इन दोरों का जो मंटिप्लाइग होगा तो हो जाएगा 4 फोल्या 16 की 6 क्यारी आई 1 और 400 और 4 फोल्या 16 इतना आ रहा है कि इससे 20,025 से बहुत काम है तो 5 लिखते देखिंगे 405 इंटू 5 तो लेखे 55 25 की 5 क्यारी आई टू और 500 और 5 फोल्या 20 यहां गए 30,025 तो यहां पर लेखेंगे 40,025 आप इसको माइनस करेंगे तो यहां पर रिजल्ट 0 आ जाए तो इसका स्कारूट क्या है जो इसका स्कार है स्क्वारूट आफ 25 इक्वाल टू यहां पर भी 5 निखना है और इधर भी 5 निखना है तो यहां से हमारा स्कारूट क्वाल गया और इसके स्क्वारूट क्या है तू थाउजेंड फाइट यह आपका आंसर आ गया एक बार फिर से समझ दीजिए पहले तो पेर बनाना है aja तो 523 ग्रूञे का प्लå गया उसका नहीं पर और आप फोर क्वार तो हम यहां पर एयसा बंपर लिखना है फिर किया अट हैक लिए कि तो फोर अ aku दिलुmışतो ना ही गया करा पुलिखती ऐर है तो मैंने बलिखा फिर इस 2, 2 जा 4 इंदो लों को माल्टिपाई हो इधर आया और यहां पर रिजल्ट 0 हो गया और यह जो 2 इधर था आगे की प्रोसेस करने के लिए इधर प्लस कर लें तो 2 2 4 हो जाएगा इधर 4 हो जाएगा तो 4 हो जाएगा अब हम यह पहला प्रोसेस के लिए यह 40 में 0 प्लस किया तो 40 आएगे है आप मैंने इसका 2 बचा था और इसका 0 फिर इधर आजाएगा तो यह 200 हो जाएगा अब 200 में क्या किया मैंने 200 यहीदी मैं 0 लिखता हूं तो 400 बन हो जाएगा तो आलेडी ज्यादा हो जाएगा तो 400 बन इससे 200 से ज्यादा हो जाएगा इधर 0 लिखा तो 400 अब 0 कमालिशिक लाएगे पी 0 आगे की प्रोसेस के लिए हम अब 400 बी 0 प्लस के तो 400 होगया और 400 के बाद देदी मैं इधर 4 लिखता हूं तो 20,000 25 से बहुत कम है तो अब क्या करेंगे हम इधर यहां पर 6 लिखता हूं तो 4006 बनेगा और 4006 लिखने का मत्तब है कि 4006 इंटू 6 जो आएगा वो इधर लिखना पड़ेगा तो यहां पर जाता हो रहा तो 5 मैंने लिखा और 5 लिखने पर 5 इधर भी लिखेंगे और इधर भी लिखेंगे 5 लिखने पर आया 20,000 25 और फिर माइनस कर दिया तो यह प्रोशेश को ध्यान वे रखना है और आपको जो स्क्राइर रूट आ गया स्क्राइर रूट ऑफ फुड इस्क्राइर रूट ऑफ गिवें नंबर्स इक्वल टू थावजेंड फाइड यह आपका आंसर आ गया इसका जो अगला पोश्चन है वी नंबर का उसको भी करेंगे तो इसमें जो है रेलिश्ट्राइटिक माइन जीची फिर स्लीपिंग लाइन जीची यहाँ पर 3 2 3 7 6 1 इसका भी प्यार मान आएंगे 1 2 3 अब देखे इधर यहीं 5 लिखता हूं तो 25 पाएगा और यहीं 6 लिखना पड़ेगा तो 36 हो जाएगा तो हम 5 लिखेंगे जादा हो रहा था 6 लिखने पाट और 5 तो 25 पर 5 को मंटिप्लाई होगा तो 25 अब यहां पर 0 हो जाएगा आप 37 पेर से इतार्ना जिल का पेर बन रहा है और इस 5 को यहां पर प्लस कर दीगा तो आया कि दिता 10 अब यहां पर हमें ऐसा नम्मा लिखना कि 737 से ज्यादा ना हो तो टू लिखने में बहुत कम आएगा फोर लिखने देखते हैं तो अगर मैं फोर लिखना पड़ेगा तो फोर पोर्जा 16 और 4 416 आएगा तो मैं 6 लिखके देखता हूं तो 106 बनेगा तो 36 और 636 तो मैं अब 7 लिखके देखूंगा तो 107 इंटू 7 तो 7 जब फोर्टीनाइन फोर 749 जादा हो रहा है इसका मतलब है कि हमें 6 लिखना पड़ेगा 6 लिखना पड़ेगा जोभी 7 अगया मैं 7 इधर लिखता हो तो यहां भी 7 लिखूंगा तो 749 आ रहा है तो 6 लिख दिया 6 लिखने के बार अब इसका तो करेंगे मंटिप्लाइग तो 106 बना तो 106 का 6 से मंटिप्लाइग करेंगे तो 6 और इधर आएगा 6 सिख जा 36 की 6 कैड़ी आई 3 तो 6 बन जा 6 का 0 सिखिया तो 0 आएगा और 636 आएगा 636 तो इधर 7 में सिख जाएगा 1 और 3 में सिख जाएगा 0 और 7 में सिख जाएगा 1 101 101 इसके वाद यहां तरका हमने यहां पर कर लिये अब 61 लास्ट पेर बचा है उसको इधर लिख लेंगे अब इसमें 6 यह 6 को इधर प्लस कर नहीं के आगे की पूर्सिस के लिए तो क्या हो जाएगा यह 612 और इधर 112 यह हो जाएगा आपका 112 112 अब यह दी मैं एट लिखता हूं तो यह 10161 है 10161 है और 10161 यह दी आता तो आज आप डिवाइड करते हैं इसा नंबर लिखना है जो इधर लिखेंगे वो इधर लिखेंगे इन दोनों का मल्टिपाई हो तो 10161 यह दी आता तो आजाए यह कम भी आ सकता लेकिन जादा नहीं आए यह दी 9 लिखूंगा तो दी मैं 8 लिखता हूं तो इससे कम आएगा 10 लिखूंगा तो ज्यादा आ यह पूरा कम्प्रीट हो जाता है और इसक्वारूट आफ यहां पर उपर लिखते दे रहे हैं लिख देंगे कि देर्फोर इसक्वारूट आफ एक्वेल टू 569 यह इसका अंसर आ गया तो अभी मैंने ए किया और बी दो कोशेंस मैंने यहां पर सॉल्ट किया अब हम क्या करेंगे पेर बनाएंगे एक फेर दो पेर और प्रका ने बना तो टू टू जा फोर यह तो जादा हो जाएगा तो क्या थिया टू टू जा फोर लेग दिया तो यहां पर माइनस कर दीजिए फिर टी एक लिखा इस टू को प्लस कर दिया तो यदि थी लिखते है तो फोर्टी थी बनेगा और यहां पर भी थी तो फोर्टी थी लिखा तो यहां पर भी अब यहां तू लिखते है तो फोर्टी टू बनेगा और इधर फोर्टी थी लिखना पड़ेगा तो ज्यादा आएगा इसलिए वन लिखेंगे अब 441 का 1 से मल्टीपाई करेंगे मिंस इस ट्राइप से 441 इंटू 1 तो 441 आएगा यहां पर लिखेंगे अब माइनस कर देंगे तो यह कैंसल हो जाएगा और हमारा इसका रूट्स कब्रीट हो जाएगा तो इसका रूट आप 48,841 इक्वाल तो 221 यह आसर आगया नेस्ट कोस् इसको इसी ट्राइप से करेंगे पेर बनाएंगे तो यह पेर बनेगा आप देखें इसमें यहीं फाइब रेतें तो जादा होगा फोर पोर्जा 16 यहां पर माइनस कर दिया टॉलमेंस की जाएगा 6 और यह पेर 25 इसका इधर लिख दिया इस 4 को प्लस कर देंगे तो यह हो जाएगा 8 अब यदी मैं इधर 9 लिखता हूँ तो 89 बनेगा और 9 नाइट जाएट ज्यादा हो रहा है तो मैं क्या करूंगा 7 लिखते देखता हूँ 7 पर आ रहा है कि नहीं तो इधर 7 लिख दिया तो बनेगा 87 इंटो 7 9 4 और 66 09 यहां पर भी 7 लिख दिया और 448 और इधर 7 लिख दिया इधर 7 लिखा और इधर 7 लिखा तो यह की 7 और 7 को मल्टीप्लाइब करेंगा आएगा 60 जीरो 9 60 में से 9 जाएगा तो 7 और इधर आएगा 4 यह कैंसल हो जाएगा अब हमारा लास्ट प्यार जो बचाया 25 इस पो इधर लिख लेंगे इस 7 को इधर लाक 94 अगर इधर 6 लिखते हैं तो क्या माले गई 946 और इधर भी 6 लिखना पड़ेगा तो 4725 से ज्यादा आ रहा तो 5 लिखते हैं कि 5 इतने पिसने आ रहा है तो 55 25 की 5 करी आई 2 522 तो आएगा करी आई 2 5 9 जा 45 और 47 मिन्स 4725 तो यहां पर क्या लिखतेंगे 5 जब यहां पर 5 लिखा तो 945 पर ना और इस 5 को मंटिपाइग होके आया 4725 माइनस का प्रिया तो यह जिए जिरो आ गया तो जो इसका स्कार रूट आया मिन्स तूल आग 25625 का तूल आग 25625 इसका जो इसका रूट आया वह आया आपका 475 यह इसका आंसर आ गया Q2 Q2 है find the number of digit in the square root of the following numbers जो भी आपको question दी है जिससे 49 इसका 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 इसाओर निकालना है और निकालके जो भी answer आएगा वो बताना है कितने digits का रहा है न इसका रोट इसका रोट आप produto तो दुश्य बन आएगा और इसका रूट ऑफ 169 निकालेंगे तो आएगा 13 तो इसका फिर 169 का निकालेंगे तो तो आएगा आपका ठूशिप में फिर 6,724 निकालेंगे तो जो भी आंसर आएगा इसका ठूशिप में मिलेगा और इस तरह आपके निकालना पड़ेगा और निकालने के बाद देखना पड़ेगा कितनी डिजिट में आ रहा है वो आप रिखेंगे कोश्चेन नमबर थर्ड कोश्चेन नमबर जो थर्ड है आपका वो है इस 684 एक परफक्ट इसकोयर इस नॉट वाट इस नमबर देट फूड बेट इसकोयर तो मेंक इसकोयर नमबर है यदि नहीं तो इस नमबर का पता करें जिससे स्कोयर तक हम एड़ करें यह बरकर शकोयर नमबर बन जाए तो पहले हम क्या करेंगे स्कोयर रूट निका लेंगे तो 2 3 6 2 4 जा 2 2 2 जा खिर 2 1 जा 2 7 जा 14 2 1 जा 3 से जाएगा 3 5 15 3 7 जा 21 खिर 3 से जाएगा 3 1 जा 3 9 जा और 19 से जाएगा तो इधर बन आ जाएगा, तो 684 जो हमें प्राइम फेक्टर मेले है, 2 x 2, 3 x 3, 3 x 19, तो 2 और 3 का पेर बनना है, 19 का पेर नहीं बनना है, यहर, प्राइम फेक्टर ओफ, फेक्टर ओफ, 99 पेर, 9 पेर, तो 684 जो निकालेंगे, तो 684 का निकालेंगे, तो पेर बनाया, तो क्या हो जाएगे इदर, लिखना पड़े गारफ, 2 जाब 4, यहां 2 बचे का पेर सही की उतालेंगे, 24 यहां पर 2 प्लस कर देंगे, तो यहां पर आ जाएगा 4, और 87 लिखते, तो जादा बाद जो 6 लिखेंगे, तो यहां पर हो जाएगा 6 जा 36 जा मॉट्टिपाइगा एंगे 46 और 6 का तो 6 जा 36 जा एंगे 3 और यहां पर 276 आएगा 276 तो 14 में 6 जाएगा 8 और यहां पर तो 8 जामेंडर बचा अब हम लिखेंगे नाओ इसकी करने के बाद में लिखेंगे नाओ 26 का स्क्वाइर लेस दन 684 में 26 का एजी स्क्वाइर करेंगे तो 684 से कमा रिए तो वी चूज स्क्वाइर साफ वी चूज स्क्वाइर आफ 27 कम है इसलिए हाँ क्या कमेंगे 27 27 लेगे स्क्वाइर आफ 27 यहां पर भी लिखते हैं तो ठीक रहेगा स्क्वाइर आफ 27 सो वी चूज स्क्वाइर आफ 27 26 का जो इसक्वाइर निका रहे है 2784 से कम आ रहा है इसलिए हम एक ज्यादा लेनेगे 26 से ज्यादा 27 होगा तो अब देखेंगे 684 less than 27 का square में 684 क्या हो जाएगा अब छोटा हो जाएगा 27 के square से Now 27 square equal to 729 और 27 के square करेंगे तो 729 आएगा So the least number to be added The least number The least number Number To be added To be added 7 to 9 Minus 684 Equal to 45 So The least number कम ओ जाएगा 45 हो जाएगा So 45 Should be एड़े टू में जाली देंगे तो फोटीफाइग तुट भी एड़े टू में एटेल पर्फेक्ट इस्वार यहां से आपका कोश्चन यह कोश्चन नमर थाट कम्प्रीट होया तो पहले हमके क्या किया यह देखा कि प्र्फेक्ट इस्क्वार है की नहीं पहर इसका स्कवारОड निकाला और कि स्कवारट डिकाली पाद जो भी की प्रेशर प्रिशर से सब्सकुरा कि अविक प्रिजम का लास्ट में हमें बता चला कि जो नंबर से उसमें 45 ゃंट कर दिया है तो पर्फेक्ट इस्क्यार नमबर बन जाएगा Q4 Q4 है Find the smallest 4-digit number विच जे पर्फेक्ट इस्क्यार 4-digit का smallest number पता करना है जो कि ये पर्फेक्ट इस्क्यार नमबर हो तो लिखेंगे पहले We know that We know that That We know that Smallest 4-digit Number Is 1000 1000 4-digit का smallest number होता है और इसका हम इसक्यार फाइंड करेंगे तो यहां से इसका पेर्वान इसका नहीं बन रहा है तो इधर आएगा 3-3 जा 9 और यहां पर बन जाएगा और ये 100 रहेगा तो इधर प्लस करनेंगे तो इसका जाएगा ती 2 लिखते हैं तो 100 से जाता हो जाएगा तो बन दिखेंगे तो यहां पर 39 आएगा तो इसका जो रिमेंडर बचा वो 39 आगया और जो 31 का स्क्वार होगा वो जो है लेस देन होगा 1000 से तो हम क्या करेंगे इसको एक बार आगे बढ़ा किसको रूट कर लेंगे अपने से इस टैप से कर सकते हैं तो हो जाएगा 3 39 आएगा यहां पर 1 लिखा था अब आपने से एक बढ़ा लेंगे तो यहां पर हो जाएगा 2 लेंगे तो इससे जादा हो जाएगा 1 20 4 हो जाएगा 2 2 जा 4, 2 6 जा 1 यहां पर आगे 20 यहां पर ऐसा करके छोड़ देंगे तो अब जो इसमें स्टेक्मेंट लिखेंगे यहां पर देखाँ 1st मी जो है रिमेंडर लिखेंगे Since reminder is since reminder is Remender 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 is 39 इसका जो reminder हो 39 है 9 31 31 square is less than of 1000 31 का जो square करेंगे वो less than over 1000 से तो हम क्या करेंगे 32 ले ले लेंगे 32 ले लेंगे और उसका square करेंगे सो चूल स्वी square of 32 कितना हो जाएगा 32 कर square करेंगे तो 1024 हैंस दा हैंस दा इस्मालेश्ट 4 इजिट नमबर इस 1024 क्वेश्ट नमबर 5 losses when these to be a buddies we know that वे लेंगे लाजेस्च का नमबर सिर्ट को रता करेंемся अ तो मेंगे जिचेंगे वी नौदेश्ट लेलो थैंग मुन्हाइट वी नौ जैच्ट ज्यच्वेश्ट वाद को तोदिश्ट वद्वायक हो तो यहां पर आएगा नाइन से बन जाएगा और यह 38 बचा तो अब लिखेंगे इसके लिए इसके बिलाए तो रिमांडर नाएक यह इसके लिएंटर यह ग्रेंडर कौरे नेकर 996, this means this means means we this means if we subtracted subtracted the remainder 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 from the number from the number from the number we get a perfect square we get a we get a perfect square square number यदि हम जो numbers दिया है उसमें हम from the number we get a perfect square number जो भी remainder उसको subtract कर दे means 999 minus 38 कर दे तो बनेगा 961 961 जो है वो perfect square number तो 961 कर आप करके भी देखेंगे तो 31 आएगा करके देख सकते हैं ये 31 और हमें यही पता करना था वो largest number का पता करना था जो की 3 digits का perfect square number तो So 961 is a perfect square perfect square number तो यहां से आपका question number 5 complete होता है next video में मैं exercise 3.5 के question number 6 से करूंगा तब तक के लिए good day thank you करूंगा